उधर दिल्ली के छतरपुर के विधायक करतार सिंह तंवर की माताजी का निधन हो गया। छियासी साल की उम्र में करतार सिंह तंवर की माता चमेली देवी का निधन हुआ। छतरपुर के फतेहपुर बेरी में उनका अंतिम संस्कार किया गया। दुख की इस घड़ी में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल भी परिवार वालों से मिलने पहुंचे। सीएम केजरीवाल ने विधायक करतार सिंह तंवर की माताजी को श्रद्धांजलि दी। इस दौरान उन्होंने विधायक करतार सिंह तंवर और उनके परिवार को हिम्मत बंधाई, सांत्वना दी। अंतिम संस्कार में आपके कई नेता पहुंचे और शोक जाहिर किया। इसके अलावा आप विधायक सोमनाथ भारती ने भी अंतिम संस्कार में पहुंचकर करतार सिंह तंवर की माताजी को श्रद्धांजलि दी। उन्होंने करतार सिंह तंवर और उनके परिवार को ढांढस बंधाया। यही नहीं, दुख की इस घड़ी में परिवार के साथ होने का एहसास भी कराया। बताया जा रहा है विधायक करतार सिंह तंवर की माताजी चमेली देवी का कई दिनों से स्वास्थ्य ठीक नहीं चल रहा था, तबीयत लगातार खराब होती जा रही थी। वे दिल्ली के मैक्स अस्पताल में जिसके बाद भर्ती करवाई गई थी, वहां पर उनका कई दिनों से उपचार चल रहा था। डॉक्टर्स की कई टीमें लगातार कोशिश में जुटी थी, लेकिन कई दिनों के इलाज के बाद रविवार को उनका निधन हो गया। उनके निधन पर आम आदमी पार्टी के कई नेताओं ने शोक व्यक्त किया है, श्रद्धांजलि दी है। आपको बता दें कि करतार सिंह तंवर दिल्ली के छतरपुर विधानसभा से विधायक है। उनकी माताजी के निधन के बाद उन पर, उनके पूरे परिवार पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा है। ऐसे मौके पर मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, आपके कई विधायक और आप नेताओं ने श्रद्धांजलि देते हुए इस कार्यक्रम में शामिल होते हुए ये साबित किया कि दुख की इस घड़ी में ये सब विधायक करतार सिंह तंवर के साथ खड़े हैं। हिम्मत बंधाई, ढांढस बंधाया। यही नहीं, मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल खुद वहां परिजनों को सांत्वना देते नजर आए।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.